Hello learners, maths tube learning में आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है write the following numerals in short form. 4000 plus 600 plus 70 plus 2 और सेकेंड सम है 500 प्लस 40 प्लस 9। हमारा फर्स्ट सम है 4000 प्लस 600 प्लस 70 प्लस 2। ये नंबर expanded form में लिखा गया है, हमें इसे short form में लिखना है। short form में कैसे लिखेंगे आइए देखते हैं। हमारा फर्स्ट स्टेप होगा इसके लिए एक प्लेस वैल्यू चार्ट बनाना। तो हम राइट साइड से शुरू करेंगे वंस, फिर टेंस, फिर हंड्रेड, फिर थाउजेंड। थाउजेंड पे हम लोग स्टॉप कर जाएंगे, क्यों? क्योंकि फोर थाउजेंड थाउजेंड्स में आता है। आइए अब इसमें हम लोग वैल्यूज प्लेस करते हैं। सबसे पहले लेंगे फोर थाउजेंड। फोर थाउजेंड ऐसे लिखेंगे प्लेस वैल्यू चार्ट में, फोर के बाद थ्री जीरोस। नेक्स्ट नंबर है सिक्स हंड्रेड। सिक्स हंड्रेड से हम समझ ही पा रहे हैं कि सिक्स यहाँ आएगा और सिक्स हंड्रेड हम ऐसे लिखते हैं। नेक्स्ट है सेवेंटी। सेवेंटी यानी कि वो टेंस प्लेस में आएगा और ज़ीरो आ जाएगा वंस प्लेस में। और लास्ट में है टू। टू होता है वंस प्लेस में। तो हमने इस जो हमें हॉरिजॉन्टली एक expanded form दिया गया था, हमने उसे एक वर्टिकल फॉर्म में लिख लिया है। अब हम इसे सिंपली लिखेंगे नीचे फोर ऐड करके, फोर सिक्स सेवन टू, यानी कि इसका short form है फोर सिक्स सेवन टू। तो हमारे फर्स्ट सम का आंसर है short form is four six seven two. हमारा नेक्स्ट सम है five hundred plus forty plus nine. इसे हमने, हमें short form में लिखना है। ये एक expanded form है, इसे हम कहते हैं expanded form. तो आइए अब फिर से देखेंगे कि सबसे ज़्यादा जिसमें डिजिट्स हैं वो है फाइव हंड्रेड। फाइव हंड्रेड में तीन डिजिट हैं, इसलिए हमारा जो प्लेस वैल्यू चार्ट बनेगा उसमें भी हम थ्री प्लेसेस तक जाएंगे, यानी कि वंस, टेंस और हंड्रेड। अब हम इन नंबर्स को यहाँ पुट करेंगे। फाइव हंड्रेड, फाइव हंड्रेड लिखेंगे, फाइव ज़ीरो ज़ीरो, फिर आएगा फोर्टी, फोर्टी हम प्लेस वैल्यू चार्ट में ऐसे लिखते हैं और नाइन आएगा वंस प्लेस के नीचे। हम सब में ऐड कर देते हैं। अब हम ऐड करके लिखेंगे आंसर अपना फाइव four nine. तो ये हमारा हो गया short form. तो हमें expanded form दिया गया था और हमने वहाँ से short form निकाल लिया है। तो हमने दोनों सम सॉल्व कर लिए हैं। फर्स्ट का आंसर है फोर सिक्स सेवन टू और सेकंड का आंसर है five hundred and forty nine. Short form को हम standard form भी कहते हैं। Thank you for watching. Bye.